हेलो फ्रेंड्स, मैं विजय कुमार PATEL आप सभी का मेरे चैनल victory with patel में स्वागत करता हूं। हमने इससे पहले रीजनिंग सेक्शन में OPEN DICE से रिलेटेड क्वेश्चन देखे थे। आज हम लोग OPEN DICE से रिलेटेड टाइप टू के क्वेश्चन देखेंगे, जिसमें आपको अगर जोड़ने की कोशिश करूं तो इससे पहले हमने देखा था कि एक OPEN DICE हमें दिया गया था और उसके विपरीत सतहों में स्थित अंकों या कौन सी आकृति बन रही है, इस तरह के क्वेश्चंस को हमने सॉल्व करना सीखा था कॉन्सेप्ट्स के थ्रू। आज इस परिस्थितियों में आप क्वेश्चन में देख रहे होंगे कि इस तरह में एक ओपन पासे दिया गया है और इस ओपन पासे से अलग-अलग क्लोज्ड पासे, क्लोज्ड डाइस की स्थितियां दी गई हैं, अलग-अलग स्थितियां दी गई हैं कि एक ओपन पासे से जो कि बंद पासा बनाया गया है, इनमें से हमें कंसीडर करना है कि इस ओपन पासे से किस तरह से दिए गए ऑप्शन में से, दिए गए ऑप्शन में से ओपन पासे से दिए गए ऑप्शन में से कौन सा बंद पासा क्लोज डाइस इस स्थिति को सही प्रदर्शित करेगी। तो आइए देखते हैं। इससे पहले अगर मैं आपको जोड़ने की कोशिश करूं तो कॉन्सेप्ट से याद दिला दूं कि एक ओपन पासे में हमेशा विपरीत सतह एक सरल रेखा में विद्यमान होते हैं एक सतह के अंतराल में। इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा कि खुले पासे की केस में अगर देखें, खुले पासे की अगर केस में देखें तो विपरीत सतह, खुले पासे के केस में विपरीत सतह हमेशा, विपरीत सतह हमेशा एक सरल रेखा में, एक सरल रेखा में विद्यमान होते हैं, एक सरल रेखा में, रेखा में विद्यमान होते हैं एक सतह के अंतराल में, एक सतह के, एक सतह के अंतराल में। इस चीज़ को याद रखिएगा, एक सतह के अंतराल में। ओपन पासे से रिलेटेड या कॉन्सेप्ट्स हमें हमेशा याद होना चाहिए कि खुले पासे में ओपन, ओपन डाइज में अपोजिट फेस हमेशा एग्जिट्स करेंगे एक पा, एक सतह के अंतराल में। इस तरह से यह कॉन्सेप्ट याद होना चाहिए। साथ ही साथ पासे से रिलेटेड हमने देखा था कि विपरीत सतह हमें पासे के केस में दिखाई नहीं देते हैं, जो दिखाई देता है पार्श्व सतह में स्थित जो अंक होंगे या आकृति होंगे वह उसके विपरीत हम कौन सा अंक है उसे डायरेक्ट नहीं देख सकते। तो देखिए इस तरह के कॉन्सेप्ट्स याद हों तो इस तरह के क्वेश्चंस हम लोग कर सकते हैं। आइए क्वेश्चन वन की ओर आगे बढ़ें। तो क्वेश्चन वन पे चले जाएं तो ओपन पासे से रिलेटेड क्वेश्चन हम जानते हैं कि एफ के अपोजिट में क्या होगा, बी होगा, क्योंकि अपोजिट सतह में स्थित अंक या आकृति हमेशा एक सरल रेखा में होंगे एक सतह के अंतराल में। इस तरह से हम कह सकते हैं कि एफ के अपोजिट में कौन सा अंक होगा, एफ सतह के विपरीत में बी होगा। इसी तरह से ई के अपोजिट में ई के अपोजिट में सी होगा। अब जो बच गया मीन्स ए बचा है तो ए के अपोजिट में क्या होगा, डी होगा। इस तरह से हमने ओपन पासे से, OPEN DICE से यह निकाल लिया कि एफ के अपोजिट में बी होगा, ई के अपोजिट में सी होगा और ए के अपोजिट में डी होगा। अब ऑप्शंस की ओर आगे बढ़ें और देख के पता करेंगे हम कि इन स्थितियों में से कौन सा बंद पासा सही होगा। तो ऑप्शन ए की ओर आगे बढ़ें तो हमें पार्श्व सतह में बी, एफ और ई दिखाई दे रहा है। इस तरह से हम देख सकते हैं कि एफ और बी एक विपरीत सतह में स्थित अल्फ़ाबेट है, विपरीत सतह में स्थित है एफ और बी, और हम जानते हैं कि जो विपरीत सतह में स्थित हैं वह एक साथ हमें नहीं दिखाई देते और बी और एफ हमें दिखाई दे रहे हैं। ये पार्श्व सतह में एक साथ नहीं हो सकते क्योंकि बी और एफ विपरीत सतह में स्थित अल्फ़ाबेट हैं। इस तरह से ऑप्शन ए गलत ही होगा, यह पॉसिबल ही नहीं है कि इस ओपन पासे से, OPEN DICE से यह बंद पासा बनाया जा सके। ऑप्शन बी की ओर आगे बढ़ें, ऑप्शन बी की ओर आगे बढ़ें तो ऑप्शन बी में अगर देखें तो ई, एफ और डी दिया गया है। देखिए यहाँ पे एफ, ई और डी, ई और सी अपोजिट में है, ई के साथ एफ और डी नहीं आता, एफ के साथ एफ के अपोजिट में बी है और यहाँ पे बी है ही नहीं, ए के अपोजिट में डी है, यहाँ ए है ही नहीं, मीन्स यह ऑप्शन सही है। इस ओपन पासे से इस तरह से बंद पासा बनाया जा सकता है क्योंकि पार्श्व सतह में स्थित अल्फ़ाबेट एक दूसरे के विपरीत में स्थित नहीं है, एक दूसरे के विपरीत में स्थित नहीं है, इसलिए यह बनाया जा सकता है। ऑप्शन सी की ओर आगे बढ़ते हैं, क्या और डबल ऑप्शन तो नहीं मैच कर रहा? तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन सी की ओर आगे बढ़ें तो बी और सी और ई और सी हमें दिख ही रहा है कि ई और सी एक विपरीत सतह में स्थित अल्फ़ाबेट हैं और यहाँ पे पार्श्व सतह में दिखाई दे रहे हैं, मीन्स ऑब्वियस है इस तरह का बंद पासा इस ओपन पासे से पॉसिबल ही नहीं है। उसी तरह डी ऑप्शन में जाएं तो हमें देखने से मिल रहा है ए और डी एक पार्श्व सतह में स्थित हैं, जबकि ए और डी विपरीत सतह में स्थित अल्फ़ाबेट हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि डी भी हमें पॉसिबल ही नहीं है इस ओपन पासे से, OPEN DICE से क्लोज्ड डाइस बनाया जा सके। तो इस तरह से चारों ऑप्शंस को देखने से, ऑब्जर्व करने से हमें बी ऑप्शन सही मिलता है कि इस OPEN DICE से इस तरह का एक पॉसिबिलिटी क्लोज्ड डाइस बना सकते हैं, मीन्स ऑप्शन में आंसर होगा हमारा बी। तो इस तरह से इस टाइप्स के क्वेश्चंस को हम लोग इजीली सॉल्व कर सकते हैं। आइए दूसरे क्वेश्चन की ओर आगे बढ़ें।
दूसरे क्वेश्चंस की ओर आगे बढ़ें तो यह ओपन पासा में एक आकृति हमें छह सरफेस का दिया गया है। हम जानते हैं एक पासा एक घन की तरह, क्यूब की तरह बिहेव करता है और उसमें सरफेस, नंबर ऑफ सरफेस छः होते हैं, सतहों की संख्या छः होते हैं। इसमें भी देख लिए ओपन पासे में विपरीत सतह में कौन-कौन से सतह आएंगे। तो देखिए इस क्वेश्चंस, इस ओपन पासे से देखें तो एक वाइट सरफेस एक वाइट सरफेस के अपोजिट में आ रहा है। इसी तरह यहाँ पे चले जाएं तो एक यहाँ भी एक वाइट सरफेस एक वाइट सरफेस के अपोजिट में आ रहा है, एक वाइट सरफेस एक वाइट सरफेस के अपोजिट में आ रहा है और जो बच गया वो एक दूसरे के अपोजिट में आ जाते हैं। इस तरह से हम देख रहे हैं कि इस तरह की एक आकृति के साथ एक कलर में फिल है, यह आकृति एक दूसरे के अपोजिट में होंगे, विपरीत सतह में होंगे। इस तरह से हमने इस ओपन पासे से यह कंसीडर कर लिया कि कौन-कौन से सतह एक दूसरे के विपरीत सतह में स्थित होंगे। अब ऑप्शन की ओर आगे बढ़ें तो देखिए इस ऑप्शन से हम इजीली फाइंड कर सकते हैं कि ये दोनों आकृति एक साथ हमें कभी दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि ये दोनों आकृति विपरीत सतह में स्थित आकृति हैं। मीन्स ये दोनों आकृति हमें एक साथ कभी भी दिखाई नहीं देंगे क्योंकि ये दोनों विपरीत सतह में स्थित हैं। और ऑप्शन में हम जैसे ही जाते हैं तो हमने देखते ही पता चलता है कि ए ऑप्शन नहीं हो सकता, सी ऑप्शन नहीं हो सकता और डी ऑप्शन नहीं हो सकता, क्योंकि इसमें विपरीत सतह में स्थित आकृति एक साथ हमें दिखाई दे रहे हैं। और ये पॉसिबल ही नहीं है कि जो पार्श्व सतह में स्थित हों वो उसके विपरीत सतह हमें दिखाई नहीं देते, जबकि ये दोनों आकृति एक दूसरे के विपरीत हैं और यहाँ पे हमें डायरेक्टली दिखाई दे रहे हैं। इस तरह से हम कह सकते हैं कि ए, सी और डी पॉसिबल ही नहीं है। इस पा-, इस ओपन पासे से इस तरह से बंद पासा बनाया तो ऑप्शन बी ही बचता है और बी ही क्या होगा, सही होगा। आइए उसमें थोड़ा सा और डिटेल देख लें। देखिए एक वाइट सरफेस में एक वाइट सरफेस अपोजिट में है और अब यहाँ पे दो वाइट सरफेस हमें एक साथ दिख रहा है, तो आपके मन में यह क्वेश्चन उठ रहा होगा कि ये वाइट सरफेस और ये वाइट सरफेस एक दूसरे के विपरीत हैं तो एक साथ कैसे आ सकते हैं। तो ध्यान से देखिए यहाँ पे दो वाइट सरफेस दो वाइट सरफेस के अपोजिट में है, मीन्स हो सकता है कॉम्बिनेशन ऑप्शन के अकॉर्डिंग इस वाइट सरफेस से इस वाइट सरफेस का कॉम्बिनेशन लिया गया हो, या फिर इस वाइट सरफेस से इस वाइट सरफेस का कॉम्बिनेशन लेके वह बॉक्स बनाया गया हो। तो ऑप्शन में सपोज इसी तरह से और मिलता दिया रहता तो हम और भी जाते हैं, मगर इन चारों ऑप्शन से यह पता चलता है कि इस OPEN DICE से इस तरह का एक क्लोज्ड डाइस पॉसिबिलिटी है, तो ऑप्शन बी हमारा क्या होगा, सही होगा। इसी तरह से हमने देखा क्वेश्चन दो को इजीली हमने सॉल्व किया कॉन्सेप्ट्स के थ्रू।
इसी तरह क्वेश्चन थ्री की ओर आगे बढ़ें तो इस तरह से एक आकृति ओपन पासे में दिया गया जिसमें एक से लेकर छः तक नंबर लिखे हुए हैं, एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। तो इस ओपन पासे से हम लोग इजीली इसके अपोजिट में स्थित अपोजिट में स्थित अंकों को कंसीडर कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ से अगर चलना चालू करें तो एक के अपोजिट में क्या होगा, तीन होगा, और दो के अपोजिट में क्या होगा, चार होगा, और पाँच के अपोजिट में क्या होगा, छः होगा। इस तरह से कह सकते हैं कि एक के अपोजिट में तीन होगा, दो के अपोजिट में चार होगा और पाँच के अपोजिट में छः होगा। मीन्स ऑप्शन में अगर अब हम लोग चेक करेंगे तो एक और तीन हमें हमेशा एक साथ दिखाई नहीं देंगे, दो और चार हमेशा एक साथ दिखाई नहीं देंगे, उसी तरह से पाँच और छः एक साथ हमें दिखाई नहीं दे सकते क्योंकि ये एक के साथ तीन अपोजिट में है, दो के साथ चार अपोजिट में है और पाँच के साथ छः अपोजिट सरफेस में स्थित हैं। इस तरह से ऑप्शंस में अगर चेक करें तो देखिए ऑप्शन ए की ओर आगे बढ़ें तो दो और चार हमें एक साथ दिखाई दे रहे हैं, जबकि दो और चार क्या हैं, अपोजिट सरफेस में स्थित अंक हैं। इस तरह से ऑप्शन ए पॉसिबल ही नहीं है कि इस ओपन पासे से एक क्लोज्ड डायस बनाया जाए। इसी तरह ऑप्शन बी की ओर आगे बढ़ें तो यहाँ पे देखिए पाँच और छः एक साथ हमें दिखाई दे रहे हैं, जबकि पाँच और छः ओपन पासे से हमने निकाला है कि पाँच और छः क्या है, विपरीत सतह में अपोजिट सरफेस में स्थित अंक हैं। इस तरह से ऑप्शन बी भी पॉसिबल हो ही नहीं सकता। ऑप्शन सी की ओर आगे बढ़ें तो यहाँ से देखने से पता चल रहा है कि वन और थ्री, वन और थ्री अपोजिट सरफेस में स्थित है, जबकि यहाँ से हमें दिखाई दे रहे हैं एक और तीन हमें डायरेक्टली दिखाई नहीं दे सकते क्योंकि विपरीत सतह में स्थित अंक हैं। इसी तरह ऑप्शन डी की ओर आगे बढ़ें तो इसमें एक के साथ तीन नहीं है, चार के साथ दो नहीं है और पाँच के साथ छः नहीं है। मीन्स ऑप्शन डी क्या होगा, सही होगा, क्योंकि इन चारों ऑप्शन में डी ऑप्शन है जो इस ओपन पासे से, OPEN DICE से इस तरह की एक पॉसिबिलिटी में क्लोज्ड डायस बनाया जा सकता है। इसके कई आंसर भी हो सकते हैं। सपोज यहाँ पे देखिए चार पाँच के साथ छः नहीं हो सकता, मगर सपोज यहाँ पे अगर वन कर देते तो ये भी बी और डी दोनों सही हो जाता, क्योंकि एक के विपरीत में तीन है, तीन में है नहीं, चार के विपरीत में दो, दो नहीं है, पाँच के विपरीत में छः, तो हो सकता है यहाँ और भी ऑप्शन दिया रहता कि बी और डी सही है। इस तरह से क्वेश्चंस भी दिए जा सकते हैं और यहाँ पे फिलहाल पाँच था। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस टाइप्स के क्वेश्चन हम लोग इस कॉन्सेप्ट से कि एक ओपन ओपन बॉक्स में, OPEN DICE में विपरीत सतह एक सरल रेखा में और एक सतह के अंतराल में स्थित होते हैं, जिससे हम लोग विपरीत सतह में स्थित अंक या आकृति इजीली ज्ञात कर सकते हैं और उनके थ्रू इस तरह के क्वेश्चंस को हम लोग इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो हमने वन बाई वन क्वेश्चंस को सॉल्व किया। अगर आप यह वीडियो शुरू से लेके अंत तक देख रहे होंगे तो आपसे इस टाइप्स के क्वेश्चन आपसे इजीली बनना स्टार्ट हो जाएगा। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा? अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.